बॉलीवुड में शादियों का सीजन चल रहा है। एक के बाद एक बॉलीवुड सितारे सात फेरे ले रहे हैं। इसी कड़ी में swara bhaskar का नाम भी जुड़ गया है। चौंतीस साल की स्वरा ने सोशल एक्टिविस्ट और समाजवादी पार्टी के लीडर फहाद ज़िरार अहमद से शादी की है। स्वरा और फहाद ने कोर्ट मैरिज किया है और दोनों की शादी की तस्वीरें भी सामने आ गई हैं। स्वरा और उनके पति फहाद की कोर्ट से बाहर आते हुए तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही हैं। लाल रंग की साड़ी, मांग में टीका और फूलों की माला पहने स्वरा पति का हाथ थामे दिख रही हैं। लेकिन इन सब के बीच फिल्म अभिनेत्री swara bhaskar और ए एम यू से स्नातक की पढ़ाई करने वाले फहद की शादी की चारों तरफ चर्चाएं भी तेज हो गई हैं। वहीं दूसरी तरफ बरेली में ऑल इंडिया muslim जमात के अध्यक्ष शहाबुद्दीन रिजवी ने swara bhaskar की शादी पर सवाल खड़े किए हैं। सपा के महाराष्ट्र यूथ ब्रिगेड के अध्यक्ष FahadAhmad से शादी करने को नाजायज बताया है। उनका कहना है कि शरीयत में गैर muslim से nikah की अनुमति नहीं दी गई है। swara bhaskar इस्लाम कबूल करें तभी उनका nikah जायज होगा। उन्होंने एक वीडियो जारी कर ये बातें कही। आप भी सुनिए क्या कुछ कहा muslim जमात के अध्यक्ष शहाबुद्दीन रिजवी ने।
देखिए, शरई एतबार से शादी जो मज़, इस्लाम मज़हब का मानने वाला और दोनों को लाजिम है कि दोनों इस्लाम के मज़हब मानने वाले हों और दोनों ने इस्लाम को कबूल किया हो अपनी राज़ी और ख़ुशी और अपनी मंशा के मुताबिक, तो तो शादी हो सकती है और उसको जायज़ शरीयत ने उसको जायज़ माना है। और अगर कोई यानी लड़की गैर muslim है और लड़का मुसलमान है, अब ऐसी कंडीशन में कोई nikah करता है, शादी करता है, तो शरीयत की रोशनी में वो nikah nikah नहीं माना जाएगा, वो शादी शादी नहीं होगी, वो नाजायज़ ताल्लुकात हो सकते हैं।
आ, आप क्या मानते हैं?
अगर जैसा कि आपने सवाल किया है, इस सवाल के मुताबिक वो शादी शादी नहीं है, वो nikah शरीयत की रोशनी में नहीं हुआ।
अगर स्वार इस्लाम कबूल नहीं करती हैं तो इससे उसके muslim पति के धर्म पर कोई असर पड़ता है क्या?
अगर लड़की इस्लाम मज़हब कबूल नहीं करती है और muslim लड़के से शादी करती है, उसी के साथ साथ में रहती है, तो ये पति के ऊपर बहुत बड़ा गुनाह होगा, यानी इस्लाम की नज़र में वो गुनाह अज़ीम होगा। उससे उसको बचना चाहिए, उसको तौबा करना चाहिए और उन, उसको ताल्लुकात अपने लड़की से ख़त्म करना चाहिए।
देश विदेश की ताज़ा खबर पाने के लिए हमारे चैनल we news को सब्सक्राइब करें व बेल आइकॉन दबाना न भूलें।